नमस्ते दोस्तों, तो आज मैं आपको चालीस रुपया और तीस रुपये के अंदर में जो एक अच्छा पेज क्वालिटी, कवर क्वालिटी का जो Rough notebook होता है ना, वो आज हम दिखाने वाला हूँ। एग्जैक्टली इसका Wholesale Price भी बताऊंगा और फिर पेज क्वालिटी और कवर क्वालिटी भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ से करते हैं इसको कट, ऊपर में भी है, हो गया कट। चलिए ठीक, अब इसमें से एक कोई notebook लेते हैं, चलिए ये ले लिया, ठीक है। इसका सबसे पहले आप कवर देख लीजिए, स्कूल मेट notebook ऊपर में लिखा गया है और केटीएम जो बाइक है ना उसका फोटो है, ठीक। कवर देखिए, कवर एकदम हार्ड तो नहीं कह सकते, लेकिन मोटा पेपर में, ठीक है, कवर ठीक है। और इसका बैक देख लीजिए, इधर भी एक बाइक का ही फोटो है, ठीक, गजब। और ये साइड देखिए, फिनिशिंग में कहीं कोई कमी नहीं है, फिनिशिंग टॉप क्लास का है। चारों साइड का देख लीजिए, फिनिशिंग एकदम गजब है। इधर का फिनिशिंग देखिए, फिनिशिंग एकदम गजब है, ठीक। अब पेपर क्वालिटी देख लेते हैं। देखिए ये पेपर क्वालिटी एकदम घटिया पेज नहीं कह सकते हैं आप, पेज क्वालिटी ठीक है, ठीक है, पेज क्वालिटी काफ़ी ठीक है। और चौथाई भी देखिए मिला है, चौथाई के साथ साथ यहाँ पे पेज नंबर और डेट भी लिखने का ऑप्शन है, ठीक है। पेज क्वालिटी बहुत अच्छा है, मोटाई देखिए ठीक है। देखिए अभी पटना का जो भाव चल रहा है वो चल रहा है इसका छब्बीस सौ रुपये सैकड़ा। तो ये notebook जो है ना छब्बीस सौ में एक सौ पीस मिलता है, तो छब्बीस रुपये एक notebook का पड़ता है पटना में। तो बेगूसराय आते आते कुछ न कुछ तो चार्ज लग जाता है, या किसी और मार्केट आते आते, लेकिन फिर भी neodeal आपको ये सत्ताईस रुपये में ही दे देगी।
सत्ताईस रुपये में ही, क्योंकि सस्ता देने की बात है। तो इस पर अगर एक्सटर्नल चार्ज जोड़ लेंगे तो थोड़ा महंगा हो जाएगा। तो एक रुपया सिर्फ भाड़ा का लेंगे और कुछ पैसा और भाड़ा होता है लेकिन उसको छोड़ दिया जाएगा, ठीक। तो चलिए आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए अपने मित्रों के पास, अपने गांव परिवार समाज के पास। इस कॉपी का Wholesale प्राइस उनको पता चलना चाहिए, ओके। और वीडियो को शेयर करते हुए एक चीज़ का भी ख्याल रखिए कि आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वो ज़रूर कर दीजिए। Thank you video को देखने के लिए।